नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। अंक आज का महत्वपूर्ण है। आज हम बात करेंगे पूर्व दिशा में किन चीज़ों का निर्माण बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जी हाँ, पूर्व दिशा, जैसे कि हम इस प्लॉट में देख रहे हैं कि पूर्व है, पश्चिम है, इस साइड में उत्तर है, इधर दक्षिण है। तो पूर्व दिशा में किन चीज़ों से हमें बचना चाहिए ताकि हमारे घर का जो वास्तु है वो बिल्कुल नियंत्रित रहे और संतुलित रहे। यदि हम कुछ चीज़ों के निर्माण से बच जाते हैं जो पूर्व दिशा में हम नहीं करते हैं तो हमारे घर का वास्तु संतुलित है। क्योंकि वास्तु कब असंतुलित होता है? वास्तु असंतुलित असंतुलित होता है, आपका ये जल का स्थान है। यदि आप जल के स्थान में कुछ ऐसे कार्य कर दिए हैं जो इस स्थान को दूषित कर सकता है तो वो आपके वास्तु को दूषित करेगा, फिर वही दूषित चीज़ें आपके स्वास्थ्य को दूषित कर देगी, आपके कार्य को दूषित कर देगी, आपके वर्किंग क्षेत्र को दूषित कर सकती है। तो हमें इन चीज़ों से बचना है। किन किन चीज़ों से बचना है? ये अग्नि का क्षेत्र है। अग्नि को दूषित होने से किस प्रकार से हम रोक सकते हैं, किस प्रकार से इस नुकसान से बच सकते हैं, आज के अंक में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आइए हम बात कर लेते हैं पूर्व दिशा के विषय में। आपका घर कहीं भी हो तो पूर्व दिशा में जो ध्यान देना है, पूर्व दिशा में तीन चीज़ें हो जाती है। एक तो हमारा ये क्षेत्र हो जाता है नॉर्थ ईस्ट, जिसे हम ईशान का क्षेत्र कहते हैं, ईशान कोण, एक ये हो जाता है। इस तरफ में हो जाती है अग्निकोण, अग्निकोण, और मध्य में हो जाता है पूर्व का स्थान। ये तीन स्थान आती है हमारे पूर्व दिशा में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ईशान कोण में, यहाँ किन चीजों से बचना। ये स्थान जल का स्थान है। दूसरा, ये स्थान खुला रखने का स्थान है। ये स्थान देव का स्थान है। तो यहाँ पर ऐसा कोई काम नहीं करे। बहुत लोग क्या करते हैं कि घर के बाहर में खुला स्थान है, सेप्टिक टैंक का निर्माण, बिल्कुल भूल कर भी इस स्थान पर सेप्टिक टैंक का निर्माण ना करें। शौचालय की व्यवस्था लोग कर लेते हैं, भूल कर भी इस स्थान पर शौचालय की व्यवस्था ना करें। पूर्व और उत्तर के, मैं ईशान कोण की बात कर रहा हूँ जो पूर्व क्षेत्र में पड़ता है। सेप्टिक टैंक कभी नहीं, शौचालय का निर्माण कभी नहीं। ये सारे घर के वास्तु को असंतुलित कर देगा और तरह-तरह की समस्याएं आपके साथ उत्पन्न होने लगेगी। और ऐसे चीज़ों का वास्तु में किसी प्रकार का कोई उपाय भी नहीं है। यदि आप उपाय करते हैं तो शत प्रतिशत आपको रिजल्ट प्राप्त नहीं होता है। मुश्किल से 20 से 30% ही आपको रेमेडीज देखने को मिलेंगे। तो चलिए दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ें लोग क्या करते हैं, कभी-कभी रसोई भी बना देते हैं ईशान कोण में। तो इस स्थान पे आपको ईशान कोण वाले क्षेत्र में रसोई मैं क्षेत्र भी बांट देता हूँ। यहाँ से यहाँ तक आप तीन भागों में बांट दें। चलिए मैंने इसे तीन भागों में बांट दिया।
ये हो गया ईशान का क्षेत्र, ये पूर्व का क्षेत्र, ये अग्नि का क्षेत्र। इस स्थान में आपको रसोई का भी निर्माण नहीं करना चाहिए। अब नेक्स्ट पॉइंट में बता दूं कि लोग सीढ़ी बना लेते हैं, भूल कर भी सीढ़ी ना बनावें। कुछ लोग कहते हैं बना लीजिए कहीं भी, चारों तरफ सब जगह ठीक है, इन चीज़ों पर न रहें। सीढ़ी को हमेशा ये भारी निर्माण माना गया है, ये हल्का निर्माण वाला क्षेत्र है। सीढ़ी यहाँ निर्माण करने से आपको बचना है, इस स्थान पे ना करें। विशेष परिस्थिति में वो अग्नि की तरफ की जाती है, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल आपको सीढ़ी का निर्माण नहीं करना है। ऊंचाई वाले निर्माण, दो तल तीन तल का बिल्डिंग है तो कभी लोग करते हैं क्या कि दो तल में आधे घर बनाते हैं, तो आधे बनाने हो तो आप पश्चिम की तरफ बनाओ, दक्षिण की तरफ बनाएं, लेकिन इस तरफ में बिल्कुल ना, नॉर्थ और ईस्ट को आप छोड़ दें, यहाँ निर्माण हमेशा कम होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फर्श। आप जो लेवल देते हैं भूमि का, इस स्थान पर ऊंचाई घर के अन्य स्थान के अपेक्षा अधिक कभी ना हो, ये आपको ध्यान देना है कि यहाँ ऊंचाई अधिक हम कभी नहीं रख सकते हैं, ये काफ़ी नुकसान करते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट गलतियाँ लोग क्या करते हैं कि लोग कैंपस घर में देते हैं। तो कैंपस में आपको ध्यान देना है कि बहुत बड़ा कैंपस, ऊंचा कैंपस इस स्थान पर ना बनावें। पूर्व दिशा में बहुत ऊंचा 10 12 15 फीट का कैंपस ना बनावे, ये उचित नहीं है। हमेशा ध्यान दें कि पूर्व दिशा में आप यदि जगह नहीं छोड़ते हैं तो ये आपके सकारात्मक ऊर्जा को कम करता है, इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना चाहिए। अब आइए पूर्व दिशा में अन्य किन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। ये तो हो गई, इन चीज़ों से बचनी है। आपको इस कॉर्नर में अपना शयन कक्ष नहीं बनाना चाहिए। कक्ष बनाते हैं तो पैर के रूप में आप यहाँ नहीं सो सकते, ये भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अब आइए मैं हम आ जाते हैं अग्निकोण की तरफ कि अग्निकोण वाले क्षेत्र में हमें किन किन चीज़ों से बचना चाहिए। तो इस, जो इस तरफ से जैसे सेप्टिक टैंक, सेप्टिक टैंक आप अग्निकोण में भी नहीं बनाएं, क्योंकि ये अग्नि का स्थान है और यहाँ पर क्या किया आपने, यहाँ पर के ऊर्जा को गंदा कर दिया। सेप्टिक टैंक, वहाँ परमानेंट जल की व्यवस्था होगी, गंदे चीज़ें प्रवेश करेंगे, तो सेप्टिक टैंक, शौचालय, यहाँ तक कि बाथरूम बनाने से भी आपको इस क्षेत्र में बचना है। सेप्टिक टैंक, शौचालय तो बिल्कुल नहीं बना सकते, यहाँ बाथरूम बनाने से भी आपको बचना चाहिए। साथ में भारी निर्माण, विशेष परिस्थिति में बाहर से यदि सीढ़ियाँ देनी हो तो अग्निकोण को लोग प्रिफेयर करते हैं, लेकिन उसके साथ अन्य चीज़ों का भी ध्यान रखा जाता है, इसे भी ध्यान में रखना चाहिए। तो ये थी कि पूर्व दिशा में इन चीज़ों से हमें अवश्य बचना चाहिए। अब आइए मध्य पूर्व की बात कर लें। मध्य हमारा जो पूर्व होता है, ये हमारा मध्य पूर्व यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ तक का आता है, यहाँ तक का।
यहाँ से यहाँ तक ये ईशान कोण का क्षेत्र है, यहाँ से यहाँ तक मध्य पूर्व का क्षेत्र है। इस क्षेत्र में शयन कक्ष वगैरह बनाए जा सकते हैं। इस क्षेत्र में यहाँ पर डोर भी दिए जा सकते हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। पूर्व दिशा में जो डोर से बचने की है, आपको पहले और दूसरे पग में डोर कभी नहीं देना चाहिए इस क्षेत्र में। इधर भी जो है नब्बे पद और आठवें पग में आपको मुख्य द्वार नहीं देना है। तो ये जो है दो पद इधर से या दो पग इधर से चार पग को छोड़ देना है, बाकी बीच के एक दो तीन चार पाँच में दिए जा सकते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से इसमें देना है। बड़े गेट का निर्माण करना हो तो ही इसमें डोर देना चाहिए, ये ध्यान में रखने वाली चीज़ें हैं। तो आज के अंक में मैंने देखा कि कि किन चीज़ों को पूर्व दिशा में बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ये आपके घर को असंतुलित करता है।